नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का फिर से मेरे हिस्ट्री चैनल History Hub में। आज का जो हमारा विषय है वो राजा राममोहन राय के ऊपर है और उनके सामाजिक सुधार के ऊपर है। और हम इसमें राजा राममोहन राय के कुछ व्यक्तिगत जीवन के विषय में भी जानेंगे। और आधुनिक भारत में अगर हम बात करें तो ये पुनर्जागरण के निर्माता कहे जाते हैं, इनको इस रूप में जाना जाता है और इनकी बहुत सारी उपलब्धियां हैं जिनके बारे में हम जानेंगे। आज चर्चा करेंगे इनके कितने तरह के सामाजिक सुधार में इन्होंने भाग लिया और किस तरह के इनके प्रशासनिक भी सुधार थे और आर्थिक सुधार भी थे। और मैंने इससे पहले भी बात की है इनकी, इससे पहले जो हमारा लेक्चर था जिसमें हमने आधुनिक भारत में आंदोलनों की बात की थी, सुधार आंदोलनों की बात की थी, उसमें मैंने शुरुआत ही राजा राममोहन राय से की थी और उनका एक बहुत अच्छा स्टेटमेंट था जिससे मैंने शुरुआत की थी और किस तरह से वो सती प्रथा के साथ जुड़े हुए थे। तो आज हम बात करते हैं इनके जीवन के विषय में कुछ। तो राजा राममोहन राय की अगर हम बात करें तो ये कहीं के राजा नहीं थे, इनको एक राजा की उपाधि दी गई थी जिसकी मैं चर्चा करूँगा आगे। इनका नाम था राम मोहन रॉय और राम मोहन रॉय साहब का जन्म हुआ है 22 मई 1772 में बंगाल प्रेसिडेंसी के हुगली ज़िले में राधानगर नाम का एक गांव है, वहाँ पे इनका जन्म हुआ था। तो ये बंगाल के प्रेसिडेंसी में इनका जन्म है और बंगाली हैं ये। जन्मजात जो जन्म से हैं वो ये बंगाली थे, लेकिन इनको बहुत सारी भाषाओं का भी ज्ञान है। आगे चल के हम इसकी एक एक करके चर्चा करेंगे। इनके पिता जो थे रामा रामकांत थे, जो कि एक वैष्णव थे, और इनकी जो माता थी तारिणी देवी, वो एक शैव परिवार से आती थी और उस समय वैष्णविज़्म और शैविज़्म अपने शुमार पे था। और इस तरह से इनका जो जीवन है, जो व्यक्तिगत जीवन है, वो धार्मिक सहिष्णुता के ऊपर ही इनका आधारित है और आगे चल के ये इसी धारणा के ऊपर और अच्छा काम करते हैं। अब हम बात करते हैं कि इनको राजा की जो उपाधि है वो किसने दी, तो वो मुगल सम्राट थे अकबर द्वितीय। अकबर द्वितीय ने इनको राजा की उपाधि दी थी और ये इस उपलक्ष्य में हुआ था कि जब राजा राममोहन राय इंग्लैंड जाते हैं और आपको मैंने पिछले लेक्चर में बताया था किस तरह से सती प्रथा के विरुद्ध एक विधेयक बनाया गया था 1829 में। तो 1830 में इंग्लैंड इसलिए जाते हैं कि ये जो विधेयक बना है सती प्रथा के अगेंस्ट जो बना है, ये कहीं से वापस ले ना लिया जाए, कहीं से इस, वापस इसको बदला ना जाए, इसलिए इंग्लैंड जाते हैं। और वहाँ जाते समय ये जो मुग़ल सम्राट अकबर द्वितीय हैं, इनकी पेंशन के ऊपर भी ये चर्चा करते हैं और इनकी पेंशन को बढ़ाने के जोर देते हैं और किसी तरह से अंग्रेजी सरकार को राज़ी कर लेते हैं कि जो मुग़ल सम्राट अकबर द्वितीय हैं, जो कि जो हमारे ईस्ट इंडिया कंपनी के अंतर्गत रह रहे हैं और उनके पेंशन अधिकारी हैं, इनकी पेंशन को बढ़ा के ये तीस हज़ार पाउंड करवाने के लिए राज़ी कर लेते हैं राजा राममोहन राय। तो इनको जो अकबर द्वितीय मुग़ल सम्राट हैं, ये इनको उपाधि देते हैं राजा की इसी उपलक्ष्य में। सत्रह सौ सत्तानवे में राजा राममोहन राय कलकत्ता पहुंचते हैं और बनिया का काम करते हैं, यानी कि एक साहूकार बन जाते हैं। मुख्य रूप से कंपनी के अंग्रेज़ों को उनके साधनों से परे रहने के लिए उधार देने का ये काम शुरू करते हैं। लेकिन राजा राममोहन राय जो हैं, इनको भारतीय पुनर्जागरण का जनक माना गया है, आधुनिक भारत का निर्माता माना गया है। और ये शुरुआत के दौर में अपने जो है ये अंग्रेज़ों के लिए काम करते हैं, लेकिन 1814 तक आते आते हम देखेंगे कि ये इस्तीफ़ा दे देते हैं और ये समाज सुधार के साथ जुड़ जाते हैं। इन्होंने brahmo samaj की स्थापना की, जो हिंदू धर्म का पहला समाज सुधार आंदोलन था।
तो ये brahmo samaj की भी स्थापना होती है 1828 में, और brahmo samaj के ऊपर हम चर्चा करने वाले हैं आज, इसलिए मैं इसको आगे थोड़ा सा डिस्कस करूंगा। उससे पहले मैं इनकी थोड़ी सी जो रिलीजन को लेके जो इनके पॉलिटिकल जो थॉट्स थे, जो रिलीजियस थॉट्स थे, उसके ऊपर डिस्कस कर लेते हैं। जो इनका विश्वास था वो एक ईश्वरवाद में था, यानी कि मोनोथीज्म को मानते थे। और जैसा कि हमें पता है कि उस समय, या उस समय क्या बल्कि आज के समय भी जो हिंदू जो धर्म है वो मोनोथीज्म को नहीं मानता, वो पॉलीथीज्म में विश्वास करता है। मतलब बहुत सारे देवताओं की पूजा अर्चना की जाती है, हालांकि उसका मकसद केवल एक उस प-, अ, परम शक्ति तक पहुंचना ही है। लेकिन इनका जो विश्वास था वो एक ईश्वरवाद में था, और इन्होंने ये जो विश्वास अपना बनाया एक ईश्वरवाद में, ये इन्होंने कहीं ना कहीं क्रिश्चियनिटी और इस्लाम का जो धर्म था उससे बहुत ज़्यादा प्रभावित हुए थे। और इन्होंने मुर्शिदाबाद में रहते हुए एक, अ, प्रसिद्ध पुस्तक लिखी जिसका नाम है तुहफतुल मुवाहिद्दीन। तुहफतुल मुवाहिद्दीन पुस्तक है, इसका अर्थ है एक ईश्वरवादियों का उपहार। इस तरह की इन्होंने एक पुस्तक लिखी है। और कई बार इनके जो पुस्तकें हैं, जो इनके साहित्य हैं, जो इनके पत्र, अ, जो इनके अखबार हैं, वो बहुत ज़्यादा पूछे जाते हैं, जिसके ऊपर मैं अभी चर्चा भी करूंगा। और इससे पहले मैंने जब भारतीय आधुनिक भारत में प्रेस का जब रोल आपको पढ़ाया था तो उसमें भी हमने राजा राममोहन राय की चर्चा की थी। 1803 से लेकर 1815 तक जो राजा राममोहन राय हैं, ये ईस्ट इंडिया कंपनी की लेखन सेवा की सेवा की इन्होंने। और मुर्शिदाबाद में ये अपीलीय न्यायालय के रजिस्ट्रार थॉमस वुडरोफ के लिए निजी क्लर्क यानी कि मुंशी के रूप में इन्होंने सेवा दी है अपनी। तो ये नाम इंपॉर्टेंट है, नाम कई बार पूछा जा सकता है। थॉमस वुडरोफ, अ, जो अपीली न्यायालय है, अ, अपीलेट कोर्ट है, वहाँ के रजिस्ट्रार हैं थॉमस वुडरोफ, उनके मुंशी यानी कि उनके क्लर्क के रूप में इन्होंने काम किया। और 1815 में फिर ये इस्तीफ़ा दे देते हैं और जो पुनर्जागरण है, जो हमारा समाज सुधार है, उसके साथ ही जुड़ जाते हैं और आत्मीय सभा की ये स्थापना करते हैं 1814-15 में। तो इनके अनुसार जो मानव सभ्यता है उसका आदर्श अलग-अलग रहने में नहीं बल्कि आपसी भाईचारे में इन्होंने माना। तो ये इनका एक, अ, पॉलिटिकल थॉट भी कह सकते हैं, एक रिलीजियस थॉट भी कह सकते हैं, धार्मिक इनका एक थोड़ा सा ऐसी सोच थी। और ये अलग-अलग नहीं मानते थे मानव सभ्यता का आदर्श, बल्कि साथ में रहने को, भाईचारे को इन्होंने जोर दिया है और इसी के ऊपर इन्होंने काम किया है। और अपने मत के समर्थन में उन्होंने प्राचीन वेदों और उपनिषदों का बंगाली में अनुवाद करके ये सिद्ध किया कि जो प्राचीन हिंदू साहित्य है वो भी एक ईश्वरवाद को समर्थन देता है। तो इन्होंने बहुत सारे उपनिषदों का और बहुत सारे प्राचीन वेदों का, अ, बहुत सारे इन्होंने जैसे के केनोपनिषद है, ईशोपनिषद है, इन सब का इन्होंने बंगाली में अनुवाद किया है। और इन्होंने ये सिद्ध किया है कि जो पुराने हमारे वेद हैं, जो प्राचीन उपनिषद हैं, वो भी कहीं ना कहीं एक ईश्वरवाद की तरफ ही इशारा करते हैं। और 1814 में ये आत्मीय सभा की स्थापना करते हैं और इनका जो मकसद होता है वो होता है मूर्ति पूजा के विरुद्ध जाति प्रथा और पुराने जितने भी बेकार के रीति रिवाज हैं जिनका इस युग में इस समय कोई काम नहीं है, उनके खिलाफ आलोचना करना इस आत्मीय सभा का काम बन जाता है 1814 में जब इसकी ये स्थापना करते हैं।
उनका सभी धर्मों की मौलिक समानता में विश्वास था, इसलिए दूसरे धर्मों की उन बातों को ग्रहण किया उन्होंने जिसे वो हिंदू धर्म के योग्य समझते थे। 1820 में उन्होंने एक किताब लिखी जिसका नाम है प्रीसेप्ट्स ऑफ जीसस। अब ये इस तरह से जब काम कर रहे होते हैं तो ये युग ऐसा है, अट्ठारह, उन्नीसवीं सदी की जो शुरुआत है वहाँ पे बहुत सारी क्रिश्चियन मिशनरीज आ रही हैं हिंदुस्तान में, और जितनी भी ये क्रिश्चियनिटी के जितने भी ये मसीहा जो लोग आ रहे हैं हिंदुस्तान में, ये चाहते थे कि यहाँ पे क्रिश्चियनिटी को बढ़ावा मिले, और उनको कहीं ना कहीं ऐसा लग रहा था कि जो राजा राममोहन रॉय हैं, क्योंकि वो हिंदू धर्म के अगेंस्ट इतना कुछ बोल रहे हैं, तो उनको ऐसा लग रहा था कि राजा राममोहन रॉय जो हैं ये हिंदुओं को प्रेरित कर रहे हैं कि वो अपना धर्म छोड़ के वो क्रिश्चियनिटी में कन्वर्ट हो जाएँ। लेकिन जब ये किताब यहाँ पे छापते हैं 1820 में, जिसका नाम है प्रीसेप्ट्स ऑफ जीसस, इस पुस्तक में इन्होंने लिखा कि जो जीसस थे वो इनको इन्होंने माना नहीं है कि ये किसी भी ईश्वर के अवतार थे। इन्होंने उनके हालांकि जो नैतिक और दार्शनिक संदेश हैं उनको अलग-अलग करने की कोशिश की है, और उनकी जो चमत्कारी कहानियां हैं उससे इन्होंने उसको अलग किया है। मतलब इन्होंने ये एक तरह से ये सिद्ध किया है जो जीसस थे उनके कुछ नैतिक संदेश थे, कुछ दार्शनिक संदेश थे, हालांकि उनकी जो चमत्कारिक कहानियों के साथ उसको सुनाया गया था उसको उन्होंने अलग कर दिया न्यू टेस्टामेंट में, और उन्होंने ये बताया कि जो उन्होंने नैतिक संदेश दिए वो ज़्यादा महत्वपूर्ण है, चमत्कारिक कहानियाँ इतनी महत्वपूर्ण नहीं है, इसलिए वो ईश्वर के अवतार अवतार उन्होंने नहीं माना। तो यहाँ पे जो क्रिश्चियनिटी थी, जो क्रिश्चियन की जो यहाँ पे जितने भी मिशनरीज आते थे उनको बहुत बड़ा धक्का लगता है, और वो यहाँ पे आगे चल के राजा राममोहन रॉय के अगेंस्ट लिखना शुरू कर देते हैं। और हिंदू धर्म के ही नहीं बल्कि उन्होंने ईसाई धर्म के भी गलत रीति रिवाजों का जो है लोगों के सामने उनका खुलासा किया। जितने भी ईसाई धर्म में भी कोई गलत रीति रिवाज हो रहे हैं तो उसका भी उन्होंने खुलासा यहाँ पे करना शुरू किया। तो यहाँ पे क्रिश्चियन मिशनरीज जो थी उनको बहुत ज़्यादा गहरा धक्का लगता है, क्योंकि वो ये सोच रहे थे कि ये जो राजा राममोहन रॉय हैं कहीं ना कहीं हमारी मदद करेंगे लोगों को कन्वर्ट करने में क्रिश्चियनिटी में। वे अपने विचारों से सामाजिक सुधार द्वारा लोगों में राष्ट्र प्रेम की भावना जगाकर उनका राजनीतिक उत्थान करना चाहते थे। और जैसा मैंने आपको पिछले लेक्चर में ही बताया था कि जब समाज सुधार हमने पढ़ा था तो राजा राममोहन राय का एक छोटा सा स्टेटमेंट था कि किस तरह से जो भारतीय हैं वो अपने ही रीति रिवाजों, अपने ही उसमें ताने बाने में बुने बुन के रह गए हैं और उनका राजनीतिक उत्थान करना इस तरह से संभव नहीं है। तो ये यहाँ से जो सामाजिक सुधार था उनका, उसका जो उद्देश्य था वो यही था कि किसी तरह उनमें राष्ट्र प्रेम की भावना जगे और उनका राजनीतिक उत्थान हुआ, किया जा सके। अगस्त 1828 में उन्होंने ब्रह्म समाज का, ब्रह्म सभा का गठन किया पहले, जिसका नाम बाद में बदलकर ब्रह्म समाज कर दिया गया। और हम बात करते हैं ब्रह्म समाज क्योंकि ये बहुत ज़्यादा महत्वपूर्ण है एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से, और ये बहुत ज़्यादा पूछा जाता है। इसके विचारों के ऊपर प्रश्न आते हैं कि इसके क्या-क्या विचार थे, इसने क्या-क्या एक्सेप्ट किया है, क्या-क्या इसने रिजेक्ट कर दिया है। तो ईश्वर एक है, पहला इसने ये एक्सेप्ट किया कि सभी जो ईश्वर जिसकी हम पूजा करते हैं, चाहे हम अल्लाह बोलें, भगवान बोलें, राम रहीम जो भी बोलें, वो सब एक हैं और वो निर्गुण है। निर्गुण का मतलब होता है कि वो किसी भी गुणों से परे है, वो उसके साथ कोई सद्गुण भी नहीं जुड़ा, कोई दुर्गुण भी नहीं जुड़ा। वो निराकार है। निराकार मतलब उसका कोई भी आकार नहीं है, वो किसी भी फॉर्म में हो सकता है, कैसा भी हो सकता है, और वो सर्वव्यापी है और सर्वशक्तिमान है।
इसीलिए इन्होंने मूर्ति पूजा का यहाँ पे खंडन किया, क्योंकि जब आपने बोल दिया निराकार है तो आप उसको किसी मूर्ति में इस तरह से बना के, उसकी दो आंखें बना के और इस तरह से उसकी बॉडी पूरी बना के ऐसे नहीं बता सकते कि हमारा ईश्वर जो वो इसी तरह से है। और क्योंकि वो निराकार है, आपने उसको आकार दे दिया। इनके हिसाब से, brahmo samaj के हिसाब से ये निराकार है। तो ये कहीं ना कहीं इस्लाम से बहुत ज़्यादा प्रभावित है और आपको समझ में आ रहा होगा निराकार इस्लाम के साथ साथ ये सिखिज़्म से भी प्रभावित है, क्योंकि सिखिज़्म में अगर आपने सुना होगा तो वो बोलते हैं एक ओंकार सतनाम कर्ता पूरक। तो एक ओंकार, एक ईश्वर की बात की गई है, फिर वो बोला है निर्वैर, इस तरह से उन्होंने कहीं ना कहीं सिखिज़्म को भी अपनाया है। और धार्मिक पुस्तकों के अध्ययन या पूजा में विश्वास नहीं था इन इस brahmo samaj के लोगों को, ना ईश्वर कभी जन्म लेता है और ना कभी मरता है, ये भी इनका ऐसा मानना था। लेकिन उनके जो एक ईश्वरवाद और निर्गुण परमात्मा को लेकर तर्क थे वो वेदों और उपनिषदों की शिक्षा पर आधारित थे। लेकिन इन्होंने ये भी माना है कि जो पुस्तकें हैं, जो हमारी जितनी भी धार्मिक पुस्तकें हैं, उनके अनुसार वो पुस्तकें जो है वो त्रुटिहीन नहीं हो सकती हैं, और इसलिए इन्होंने धार्मिक पुस्तकों के अध्ययन या पूजा में विश्वास नहीं जताया है। इसके अलावा brahmo samaj का कर्मफल पर विश्वास था, अहिंसा को ये प्रमुख स्थान दिया आ, करते थे। यहाँ पे इन्होंने बहुपत्नी प्रथा और सती प्रथा का विरोध किया है और जिसके तहत आगे चल के सती प्रथा के खिलाफ एक विधेयक भी आता है। बंगला और अंग्रेजी शिक्षा के प्रचार प्रसार को समर्थन दिया। अब ये देखिए, अंग्रेजी शिक्षा को प्रचार प्रचार को प्रचार और प्रसार को समर्थन जो दिया है वो इसी आशा में दिया गया है कि जितने भी हमारे आधुनिक भारत, जो हम बात करें अगर हम अट्ठारह सौ सत्तावन की क्रांति से पहले की, तो जितने भी हमारे ऐसे समाज सुधारक या जितने भी ऐसे नेता थे उनको ये विश्वास था कि जो ब्रिटिश सरकार है वो भारत में आधुनिकता लाएगी, इसीलिए वो अंग्रेजी शिक्षा का भी बल देते हैं। और इसीलिए यही रीज़न था कि वो अट्ठारह सौ सत्तावन की क्रांति में अंग्रेज़ों के साथ खड़े होते हैं, ना कि भारतीयों के साथ। विधवा विवाह का समर्थन इन्होंने किया है और बाल विवाह का विरोध भी किया है। तो ये सारे जो पॉइंट्स हैं ये बहुत इंपॉर्टेंट है brahmo samaj के ऊपर। कई बार पॉइंट्स वाइज क्वेश्चन आ जाते हैं, आपके स्टेटमेंट दे देंगे तीन चार और सही गलत आपको बताना होगा। तो हो सकता है आपसे पूछ दें कि अहिंसा का इनके में क्या स्थान था या brahmo samaj का कर्मफल पर विश्वास था कि नहीं था, सती प्रथा का इन्होंने विरोध किया नहीं किया, इस तरह से प्रश्न हो सकता है बन जाए। और ईश्वर के ऊपर तो प्रश्न बनना ही बनना है कि ईश्वर के बारे में इनकी क्या धारणा थी। तो निर्गुण माना है, निराकार माना है, ईश्वर एक माना है। इसके अलावा अगर हम बात करें राजा राममोहन राय की, तो जिनका उद्देश्य था, इनका ऐसा कोई उद्देश्य नहीं था कि कोई नया धर्म स्थापित किया जाए, बल्कि वो हिंदू धर्म का शुद्धिकरण करना चाहते थे। लेकिन उनके इन सुधारों का विरोध भी हुआ, बहुत जमकर विरोध हुआ। आगे चल के हम देखते हैं राजा राधाकांत देव ने brahmo samaj के सिद्धांतों के विरोध में एक धर्म सभा का गठन किया और 1833 में इंग्लैंड में राजा राममोहन राय की मृत्यु हो जाती है और उसके बाद brahmo samaj को काफ़ी गहरा प्रभाव भी पड़ता है। लेकिन ये जो धर्म सभा है, ये धर्म सभा ने इतना ज़्यादा विरोध किया है और जितने भी इनके जितने भी उद्देश्य थे उनके खिलाफ ये जाके खड़े हो जाते हैं। जैसे बाल विवाह है या विधवा पुनर्विवाह है, तो उसके खिलाफ धर्म सभा खड़ी होती है।
राजा राममोहन राय के सामाजिक सुधारों के जो प्रयास हैं उनका एक बहुत अच्छा क्रम है और मैं थोड़ा थोड़ा करके बताता हूँ आपको। 1818 में सती विरोध आंदोलन इन्होंने आरंभ किया था। सती प्रथा के विरुद्ध जनमत खड़ा करने वाले वो पहले ऐसे नेता थे। उन्होंने शमशानों की यात्रा करके विधवाओं के रिश्तेदारों को समझाया कि सती प्रथा को कि, आ, कितना बुरा माना जाता है और क्यों इसको रोका जाना चाहिए। उसको रोकने के बहुत उन्होंने प्रयास किए। जहाँ पे दाह संस्कार हो रहा है, जहाँ पे पति को पति का दाह संस्कार किया जा रहा है और विधवाओं को उसके उपचिताओं के ऊपर लिटा के ज़बरदस्ती जलाने की कोशिश की जा रही है, तो वहाँ पे इन्होंने जाके रिश्तेदारों को ऑन द ग्राउंड ये समझाने का प्रयास किया और बहुत ज़्यादा उनको रोकने का भी प्रयास किया। इन्हीं के प्रयासों और सरकार से अपील के चलते सती प्रथा के विरुद्ध कानून बना अट्ठारह सौ उनतीस में, जिसके ऊपर हम पहले भी चर्चा कर चुके हैं इससे पहले। और इसके बाद स्त्रियों की दशा सुधारने के लिए उन्होंने मांग की कि उन्हें पैतृक संपत्ति, यानी कि जो उनकी पैटर्नल जो वेल्थ होती है, जो भी उनके जितना भी अगर मान लीजिए उनके माता पिता गुजर जाते हैं तो जो उनको पैतृक संपत्ति मिलनी चाहिए उसका अधिकार उनको होना चाहिए। क्योंकि अगर हम बात करें उन्नीसवीं सदी में, तो उन्नीसवीं सदी में भारत में जो स्त्रियां थीं उनको पैतृक संपत्ति का अधिकार नहीं दिया जाता था। और ये आज भी हम देखते हैं बहुत ज़्यादा इतनो इसको इतना तवज्जो नहीं दिया जाता कि अगर आपके घर में कोई लड़की होगी तो उसको आपने दहेज दे दिया, शादी कर दी, उसके बाद उसका पैतृक संपत्ति में अधिकार आज भी हम देखते हैं कि नहीं दिया जाता है। लीगली इसको इन्फोर्स किया जा चुका है भारतीय, अगर हम बात करें भारत की जो गवर्नमेंट है उसके द्वारा, लेकिन समाज में देखें तो आज भी इसको बहुत ज़्यादा मान्यता नहीं मिली है। तो इसके खिलाफ इन्होंने बहुत ज़्यादा आंदोलन चलाया। ये चाहते थे कि पैतृक संपत्ति का अधिकार मिले, स्त्रियों को शिक्षा का अधिकार मिले, और वो आधुनिक पाश्चात्य शिक्षा के भी पक्षधर थे, जिसके बारे में पहले भी देख चुके हैं। तो शिक्षा के ऊपर भी इन्होंने बहुत सारे काम किए हैं। तो इनकी जो शिक्षा की जो सुधार हैं वो भी एग्जाम में पूछे जा सकते हैं। इन्होंने डेविड हेयर को 1817 में हिंदू कॉलेज की स्थापना में सहायता की है। उन्होंने खुद के खर्चे पर कलकत्ता में एक स्कूल खोला जो कि अंग्रेजी स्कूल था 1817 में। और इसके अलावा इन्होंने वेदांत कॉलेज की स्थापना की 1825 में, जिसमें भारतीय और पाश्चात्य भौतिक विज्ञान की शिक्षा दी जाती थी। राजा राममोहन रॉय खुद एक भाषाविद थे। उन्हें संस्कृत, अरबी, फारसी, अंग्रेजी, ग्रीक, लैटिन और फ्रेंच इतनी सारी भाषाओं का उनको अच्छा ज्ञान था। और इनके बहुत सारे समाचार पत्र भी हम देखते हैं अलग अलग भाषाओं में। जैसे हमने इससे पहले भी देखा कि उन्होंने किस तरह से जो पुस्तक अपनी लिखी है एक ईश्वरवाद को उपहार, उसका जो नाम है वो भी अरबी और फारसी से मिलता है। उन्होंने बंगाली, हिंदी और अंग्रेज़ी भाषाओं में अनेक पत्र पत्रिकाओं का प्रकाशन और संपादन किया है। बंगाल में उन्होंने ज़मींदारों द्वारा रैयतों के उत्पीड़न की निंदा करते हुए कर की अधिकतम मात्रा निर्धारित करने की मांग की। तो यहाँ पे देखिए किस तरह से बहुत सारे आंदोलनों के साथ जुड़ना है। अब यहाँ पे रैयतों के साथ भी जुड़ गए और कर मुक्त भूमि पर सरकार द्वारा पुनः कर लगाए जाने का इन्होंने विरोध किया। राम मोहन रॉय को मूल रूप से 18 अक्टूबर 1833 को। अब इनकी मृत्यु हो जाती है जब सत्ताईस सितंबर 1833 को इनकी मृत्यु होती है मेनिंजाइटिस से। ये एक बहुत ही इंपॉर्टेंट फैक्ट है, मेनिंजाइटिस से इनकी मृत्यु हुई है। नेट के अगर आप पॉइंट ऑफ व्यू से देखें तो बहुत इंपॉर्टेंट है, हो सकता है पूछ लें कि उनकी मृत्यु किस बीमारी से होती है, तो मेनिंजाइटिस बीमारी से इंग्लैंड में इनकी मृत्यु होती है 27 सितंबर 1833 में, और इनको 18 अक्टूबर 1833 में स्टेपलटन ग्रोव के मैदान में दफनाया जाता है। लेकिन साढ़े नौ साल बाद उन्हें 29 मई 1843 को नए अर्नोस वेले के एक कब्र में फिर से दफनाया जाता है। तो यहाँ पे ये एक छोटा सा ये है कि किस तरह से, क्योंकि इनकी महत्वता बढ़ गई थी तो इनको यहाँ पे दफना के, और अभी अगर हम देखें तो 29 मई को जो ब्रिटिश सरकार है वो इनको अभी भी श्रद्धांजलि देती है। 29 मई को एक कार्यक्रम होता है जो वार्षिक है, 29 मई अठारह को जब ये दफनाए गए थे उसके बाद से ही होता है ये, और 27 सितंबर को भी एक कार्यक्रम होता है जब इनकी मृत्यु हो गई थी। तो इस तरह से जो राजा राममोहन राय हैं उनका जीवन समाप्त हो जाता है। और हम जान लेते हैं कुछ रोचक तथ्य हैं माँ राजा राममोहन राय के जीवन से जुड़े हुए। जैसे राजा राममोहन राय जो थे वो पहले ऐसे व्यक्ति थे जिन्होंने भारतीय भाषा में अखबार शुरू किया। पहला अखबार भारतीय भाषा का शुरू किया हुआ राजा राममोहन राय की ही then है, जिसका नाम है संवाद कौमुदी, जो कि बंगाली भाषा में था। पत्रकारिता में उनके अग्रणी प्रयासों का उद्देश्य भारतीयों को व्यापक मुद्दों पर शिक्षित करना था। और जो ये अखबार था संवाद कौमुदी, ये अगर हम बात करें भारत में तो भारत में जितने भी दैनिक जीवन को प्रभावित करने वाले मुद्दे होते थे उसके विषय में लोगों की जो राय बने उसके लिए ये संवाद कौमुदी उनको मदद करता था। और 1822 में राजा राममोहन राय ने फारसी में मिरातुल अखबार पत्रिका प्रकाशित करी। तो ये कई बार पूछा जाता है, उनके जो जितने भी साहित्य हैं ये इनके बारे में प्रश्न आता है, उनकी भाषा के बारे में आता है। तो फारसी भाषा में मिरातुल अखबार है, संवाद कौमुदी बंगाली भाषा में है। गोपाल कृष्ण गोखले ने राजा राममोहन रॉय को आधुनिक भारत का जनक कहा है। ये कई बार एग्जाम में पूछ लिया जाता है कि किसने किसको क्या कहा है। तो जो राजा राममोहन राय हैं उनको आधुनिक भारत का जनक बोला है गोपाल कृष्ण गोखले ने, और कई सारे इतिहासकार जो हैं उन्होंने इनको भारतीय पुनर्जागरण के अग्रदूतों में से एक माना है। लेकिन जो महात्मा गांधी का जो विचार है राजा राममोहन राय को लेके, ये थोड़ा सा अलग है और ये थोड़ा सा डिबेटेबल है, क्योंकि जैसे मैंने बताया आपको कि जो राजा राममोहन राय थे वो अंग्रेजी शिक्षा और विचारों से काफ़ी प्रभावित थे। तो इसी को लेके महात्मा गांधी और रविंद्रनाथ टैगोर में एक बहस छिड़ जाती है। गांधी जी जो थे वो रॉय की अंग्रेजी शिक्षा और विचार के प्रति समर्पण पर आपत्ति जताते हुए उन्हें एक पिग्मी के रूप में चित्रित करते हैं। पिग्मी क्या होता है? पिग्मी वो व्यक्ति है जो बहुत दुर्बल है। एक्चुअली पिग्मी जो है वो एशिया और अफ्रीका की कुछ जातियों को, जनजातियों को बोलते हैं जो बौने होते हैं, जिनकी हाइट बहुत ज़्यादा नहीं होती और वो बहुत दुर्बल होते हैं। तो इन्होंने इनको पिग्मी के रूप में चित्रित करके मतलब उनको ये बताया है कि जो उनका व्यक्तित्व था वो दुर्बल था, इसीलिए वो अंग्रेजी शिक्षा और अंग्रेजी विचारों से बहुत ज़्यादा प्रभावित रहे या उनके प्रति उनकी समर्पण की जो भावना थी उस पर ही आपत्ति जताते हैं। जबकि जो रविंद्रनाथ टैगोर हैं उनका मानना कुछ अलग है और उस समय की बात भी अलग थी। अगर हम बात करें, हम बात कर रहे हैं उन्नीसवीं सदी के शुरुआत की, जिस समय जितने भी नेता थे, जैसे मैंने आपको पहले बताया कि वो चाह, वो ये सोचते थे कि जो ब्रिटिश हैं ये भारत में आधुनिकता लाएंगे और भारत का जो पिछड़ापन है उसको वो कहीं ना कहीं हटाने में मदद करेंगे। लेकिन जब गांधी जी का युग आता है वो आता है बीसवीं सदी में, और बीसवीं सदी की शुरुआत में चीज़ें बहुत ज़्यादा परिवर्तित हो चुकी होती हैं। अट्ठारह सौ सत्तावन की हम क्रांति देख चुके होते हैं और भी बहुत सारे परिवर्तन आ चुके होते हैं इतिहास में। तो जो गांधी जी हैं उनका जो व्यू बन रहा है रिगार्डिंग राजा राममोहन राय, वो उस कंडीशन को देखते हुए बन रहा है। इसके अलावा एक बहुत ही इंटरेस्टिंग सा फैक्ट है, उन्नीस सौ अट्ठासी में श्याम बेनेगल थे, उन्होंने दूरदर्शन धारावाहिक भारत एक खोज निर्देशित किया, निर्मित किया इन्होंने, और इसमें इन्होंने राजा राममोहन राय पर एक संपूर्ण एपिसोड चित्रण किया है इसका। तो ये बहुत ज़्यादा महत्वपूर्ण फैक्ट थे कुछ जीवन से जुड़े हुए राजा राममोहन राय के और उनके समाज सुधार, जो बहुत ज़्यादा एग्जाम में पूछे जाते हैं। इसी तरह की इंटरेस्टिंग टॉपिक मैं लेके आता रहूँगा, इस पर चर्चा करता रहूँगा। जुड़े रहिए मेरे इस चैनल से और इसको लाइक शेयर सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिए। मिलता हूँ आपसे अपने अगले लेक्चर में, तब तक के लिए धन्यवाद।